गोवा Congress में बड़ी टूट करके BJP भले ही खुशियाँ मना रही हो, लेकिन असल में BJP की ये सफलता उसके लिए मुसीबत भी बन सकती है, क्योंकि अब कांग्रेस विधायकों के BJP में शामिल होने के बाद से BJP में ही असंतोष पैदा होता दिख रहा है। आखिर कैसे और क्या है मामला, देखते हैं ये रिपोर्ट।
पिछले दिनों अचानक से भारतीय जनता पार्टी ने Congress को करारा झटका दिया और गोवा के आठ विधायकों को तोड़कर पार्टी में शामिल कर लिया। लेकिन दावा किया जा रहा है कि अब BJP को उसका ये झटका भारी पड़ सकता है, क्योंकि कांग्रेस विधायकों के BJP में शामिल होने से BJP नेता खुश नहीं है और इस बात के संकेत दिए हैं गोवा BJP चीफ ने। तनावड़े के बयानों से जाहिर हुआ है कि वो केंद्रीय नेतृत्व के इस फैसले से जरा भी खुश नहीं है। उन्होंने कहा, भाजपा एक केंद्र की पार्टी है, ऐसे बड़े फैसले स्थानीय इकाई नहीं लेती है। जो आठ लोग भाजपा में शामिल हुए हैं वो दिल्ली गए थे और केंद्रीय नेतृत्व से मुलाकात की थी। अगर मेरे पास इस बात का प्रस्ताव लाया गया होता तो मैं इनकार कर देता, लेकिन मुझसे कोई सलाह नहीं की गई। ये कोई आश्चर्य की बात नहीं है। हम एक राष्ट्रीय पार्टी के सदस्य हैं और अगर हमें केंद्रीय नेतृत्व कुछ करने को कहता है तो हम उसे सुनते हैं और करते हैं। अगर आपसे कुछ करने के लिए कहा जाता है तो आपकी सहमति और असहमति मायने नहीं रखती। तनावड़े ने अपने बयान के जरिए केंद्रीय नेतृत्व के खिलाफ अपनी नाराजगी खुलकर साबित कर दी। वहीं अब तनावड़े की इस नाराजगी के बाद कयास लगने लगे हैं कि Congress को झटका देने वाली BJP को ही कहीं झटका लगने वाला तो नहीं है और BJP को तनावड़े की ये नाराजगी भारी ना पड़ जाए और तनावड़े BJP से दूरी ना बना ले, क्योंकि उनकी नाराजगी जाहिर करने को अब जयराम रमेश के उस बयान से जोड़कर देखा जा रहा है जिसमें उन्होंने कहा था कि ऐसे लोग जितनी जल्दी Congress छोड़ दें उतना ही पार्टी का भला होगा, क्योंकि एक आदमी जाता है तो उसकी जगह लेने के लिए बीस से तीस लोग पार्टी में आ रहे हैं। अब जयराम रमेश के इस बयान के कई मायने निकाले जा रहे हैं कि कहीं तनावड़े के जरिए अब Congress BJP को झटका देने की फिराक में तो नहीं है। खैर, आगे क्या होना है इस बारे में अभी कुछ भी कह पाना मुश्किल है, लेकिन ये साफ है कि कांग्रेस विधायकों के आने से गोवा के भाजपा चीफ खुश नहीं हैं। DB Live की रिपोर्ट।